एसिड, बेस एंड सॉल्ट, अगर हिंदी में बोले तो अम्ल, क्षारक एवं लवण, इन तीनों के बारे में हम कुछ बेसिक बातें सीखेंगे। तो अगर मैं आपको बताऊं कि भाई हमने इन्हें तीन भागों में क्यों बांटा होता है, रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर, यानी जो इनकी केमिकल प्रॉपर्टी होती है उसके आधार पर जितने भी यौगिक आपके पास होते हैं उन्हें हम तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला होता है अम्ल यानी कि एसिड, जो कि स्वाद में खट्टे होते हैं। दूसरा हमारे पास होता है क्षारक, सारक जिसे हम क्या बेस बोलते हैं, और फिर हमारे पास सॉल्ट यानी कि लवण होता है। तो अब इन सबको कि भाई कौन-कौन से हमारे पास जो यौगिक है वो कौन सा बेस होगा, कौन सा एसिड होगा यानी कौन सा अम्ल होगा, कौन सा सारक होगा, इस चीज को हमें फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास क्या होता है, एक सूचक होता है। तो हम बात करते हैं कि सूचक होता क्या है। सूचक एक प्रकार की डाई होती है, एक डाई होती है कागज में, एक प्रकार का डाई जैसे आप समझते हैं ना ब्लू कलर, इस तरह से। तो सूचक एक प्रकार की डाई रंजक होता है जो रंग में परिवर्तन करता है, यानी अगर आप उसमें एसिड डालेंगे या बेस डालेंगे तो अपना कलर बदल लेगा। तो हम बात करेंगे कि भाई कौन-कौन से अवेलेबल उपलब्ध वो होते हैं हमारे पास, सूचक होते हैं, Indicator होते हैं, जिससे हम एसिड को यानी कि अम्ल को और बेस को हम पता लगा सकते हैं कि कौन-कौन से यौगिक अम्ल हैं और कौन से यौगिक बेसिक हैं। तो सबसे जो फेमस है गली मोहल्ले में, हर किताब की दुकान में, केमिस्ट शॉप में मिल जाता है लिटमस। तो पहला हमारे पास होता है लिटमस पेपर, और लिटमस पेपर आसानी से अवेलेबल हो जाता है और सबसे ज़्यादा फेमस Indicator लिटमस पेपर ही है। दोस्तों ये दो कलर में आता है, एक ब्लू कलर यानी कि नीले कलर में आता है और एक लाल कलर यानी कि रेड कलर में आता है। इस पे हम डिस्कस करेंगे। दूसरा हमारे पास होता है मेथिल ऑरेंज, ऑरेंज यहाँ पे लिखा नहीं, कोई बात नहीं। तो मेथिल ऑरेंज हमारे पास दूसरा वाला लिटमस पेपर, ये जो लिटमस पेपर है उसी की तरह एक और होता है मेथिल ऑरेंज। एक होता है हमारे पास यहाँ पर फिनोल्थेलिन, फिनोल्थेलिन हमारे पास एक और है। इसके अलावा कई सूचक ऐसे होते हैं जो घर में ही अवेलेबल होते हैं, उनके बारे में भी मैं हम बात करेंगे कि घर में कौन-कौन से सूचक ऐसे हैं जिनसे हम पता लगा सकते हैं कि अम्ल बेसिक है, अम्ल है, एसिड है या फिर सारक यानी कि बेस है। तो प्रयोगशाला में अम्लों और क्षारकों को परीक्षण करने के लिए सबसे सामान्य सूचक कौन सा है? लिटमस पेपर है। लिटमस पेपर क्या करेगा? रट लो, अम्ल जो होता है, एसिड जो होता है, नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है। नीले को क्या कर देगा? लाल। वो क्या होगा? हमेशा एसिड होगा। यानी एसिड लिटमस पेपर अगर ब्लू लोगे तो उसको लाल कर लेगा, रेड कर देगा। और जो सारक है यानी कि बेस है, वो लाल लिटमस पेपर को क्या कर देता है? नीला कर देता है। अच्छा, लेकिन अगर बात करें हमारे पास अगर ये नहीं है, लिटमस पेपर नहीं है और हमारे पास या लेबोरेटरी में मेथिल ऑरेंज है हमारे पास या फिनोल्थेलिन है, तो ये कौन कौन से होते हैं? ये संश्लेषित सूचक होते हैं। संश्लेषित सूचक मतलब इन्हें हम फैक्ट्री में बनाते हैं, मैन मेड हैं। और ये जो होता है ये लिटमस पेपर, ये नेचुरल डाई से बनता है, जिस पे अभी हम डिस्कस करेंगे। तो संश्लेषित सूचक है मेथिल ऑरेंज का उदासीन रंग नारंगी होता है। ये किस कलर में रहता है? नारंगी रंग में रहता है, तभी तो इसे ऑरेंज कहते हैं। मैथिल ऑरेंज सूचक में अगर आप एसिड डालेंगे तो ये क्या करेगा? विलयन में लाल रंग देता है। और अगर मैथिल ऑरेंज सूचक में आप क्षारकीय यानी कि बेस डालेंगे तो ये पीला रंग देता है। ठीक है, एक और हमारे पास होता है, बहुत कम बच्चों को पता रहता है, फिनाल्थेलिन। तो फिनाल्थेलिन क्या होता है? ये होता है रंगहीन, बिल्कुल कलरलेस पेपर होता है। और फिनाल्थेलिन में अगर आप एसिड डालते हैं तो ये रंगहीन ही रहता है एज it is. लेकिन फिनाल्थेलिन में अगर आप बेस डालते हैं और ये लड़कियों वाला कलर होता है ना पिंक, वैसा पिंक कलर दे देता है, तो इसका मतलब ये क्या होता है? बेस होता है। बात समझ रहे हैं? चलिए बात करते हैं कि जो हमने पढ़ा Indicator, हमारे पास जो ये सूचक है, लिटमस पेपर है, मिथाइल ऑरेंज है, इसके अलावा फिनाइलथेलिन है, ये सब के सब हैं क्या, कहाँ से आते हैं? लिटमस तो एक प्राकृतिक सूचक है और हमारे तो गांव में ही मिलता है, हम तो उसी गांव से आए हुए हैं जहाँ पे लिटमस पेपर की पूरी फैक्ट्री है। तो लिटमस पेपर प्राकृतिक सूचक है। लिटमस पेपर विलयन जो है एक बैगनी रंजक है जिसे लाइकेन नामक एक पौधे से काई होती है, लाइकेन सिम्बायोटिक रिलेशनशिप इसमें होता है, पहाड़ में होती है, पहाड़ वाले पत्थर में होती है। दो कलर की पर्पल और उसके ऊपर व्हाइट सा कलर होता है, ऐसे लगता है कि एक ही पौधा है, लेकिन ये सिम्बायोटिक रिलेशन है। यहाँ पे दो जीव एक साथ फंजाई और आपका एल्जी होते हैं, तो पौधे में निष्कर्षित किया जाता है। इसके अलावा अगर लिटमस ना हो तो हल्दी, हल्दी भी तो एक प्राकृतिक सूचक है जो घर में आसानी से मिल जाती है। हल्दी में क्या होता है? पीला रंग, पीला रंग होता है। और जब हम इसमें बेस मिलाते हैं, किसी भी बेस को हम जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड या कोई भी बेस इसमें मिलाएंगे तो ये अपना कलर लाल कर देता है। इसके अलावा ये लाल बंद गोभी मैंने तो देखी नहीं भाई, आपने देखी हो तो देख लेना। लाल बंद गोभी या हो सकता है रिलायंस फ्रेश में कहीं बड़ी कंपनी में, मॉल में मिलती होगी या ग्रोफर्स में मिलती होगी। लाल बंद गोभी इसमें से भी एक प्राकृतिक सूचक है जिसका हम एसिड और बेस में प्रयोग करते हैं। चलिए अगले टॉपिक टॉपिक की तरफ चलते हैं और उससे पहले एक बार हम हल्का सा रिवाइज कर लेते हैं कि लिटमस पेपर, मेथिल ऑरेंज और फिनाइलथेलिन ये हमारे पास तीन सामान्य सूचक है जिससे हम एसिड, बेस और सॉल्ट का पता लगाते हैं। अगर ये पॉइंट अच्छा लगा हो तो हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नाम मेरा भास्कर, चैनल का नाम है भास्कर सर।